तो वीडियो के स्टार्टिंग में हमें Tenju peak life and death challenge arena को दिखाया जाता है। हमें डिमोनिक चू को दिखाया जाता है जो अपने हाथ से कुछ निकाल लेता है और वो कह रहा होता है ऑडियंस को कि ब्रदर एंड सिस्टर, आप सभी ये बैटल देखने के लिए आए हैं, तो अगर इसको और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग किया जाए तो कैसा रहेगा। आप सभी हम दोनों में से किसी के ऊपर बेट लगाए, जो विन करेगा वो प्रॉफिट पे रहेगा। मेरे पास छः सेवन ग्रेड तीन वन फील है और सभी हाई ग्रेड फील है, तो कैसा रहेगा, आप सभी वेट लगाइए। और वहीं पे डिमोनिक चू के सिस्टम से नोटिफिकेशन आया होता है कि होस्ट रिमार्केबल, होस्ट ने खुद के पावर को छुपाया है और कमज़ोर होने का नाटक कर रहा है, इससे वो अपना प्रॉफिट कमाएगा। इससे आपको सिस्टम के तौर पे 300 ब्रेक थ्रू पॉइंट मिलता है। और वहीं पे हमें ऑडियंस को दिखाया जाता है, उनमें से एक बंदा कह रहा होता है डिमोनिक चू के फील को देखे, अरे ये उसके पास जो फील है ये सेवेंथ ग्रेड टेंस वन लेजेंडरी फील है ना। उनमें से एक दूसरा बंदा कह रहा होता है कि मैंने सुना है कि अगर इस फील को कंज्यूम किया जाता है तो उसका कल्टीवेशन 10 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा और यहाँ तक कि लेजर सेंट रिलम पे भी ब्रेक थ्रू कर सकता है। स्काई शॉर्ट शिफ्ट के सक्सेसर यानी वही बंदा आपको एपिसोड 5 पे मिल जाएगा इसका डिटेल्स। तो वो कह रहा होता है डिमोनिक चू को कि आप कैसे वेट लगाना चाहते हो, और वो मनी मन में कह रहा होता है कि मैंने अभी अभी डिवाइन ब्रिज रिलम पे ब्रेक थ्रू किया है कुछ दिन पहले और मुझे अच्छे फील की ज़रूरत है, मुझे नहीं पता था कि ये कचरा चू मेरे पास आ जाएगा एक ट्रेजर लेके। और वहीं पे मैं फिफ्थ जूनियर सिस्टर को दिखाया था जो डिमोनिक चू को रोक रहा होता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि अगर मास्टर को पता चला कि सीनियर ब्रदर ने इतना बड़ा वेट लगाया है तो ज़रूर ब्रदर के ऊपर गुस्सा होगा। डिमोनिक चू कह रहा था कि हाँ मुझे पता है, सभी को लग रहा होगा कि ये छः सेवन ग्रेड हाई क्वालिटी तीन वन फील का वैल्यू कितना होगा, पर किस्मत से यहाँ पे तीनजुआ पीक का एल्डर यहाँ पे है। फिर डिमोनिक चू एक एल्डर की तरफ इशारा करते हुए कह रहा होता है कि एल्डर क्या आप जूनियर को बता सकते हैं कि इस छः फील का वैल्यू कितना है। डिमोनिक चू के ये बातें सुनने के बाद वो एल्डर कह रहा होता है कि ये फील बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल है, अगर इस फील को ऑक्शन में बेचा जाता है तो हर एक फील का वैल्यू एक मिलियन टॉप ग्रेड यून स्टोन से भी नीचे नहीं होगा और वो छः सेवन ग्रेड टॉप क्वालिटी तिनजुआ फील का value six million top grade यून स्टोन। ये सब बातें सुनने के बाद स्काई शॉर्ट सेट के सक्सेसर को दिखाया था जो मनी मन में कह रहा होता है तो इसका मतलब हमें ऐसा बेट लगाना होगा जो छह मिलियन टॉप ग्रेड यून स्टोन के बराबर हो। डिमोनिक चू को दिखाया था जो कह रहा होता है कि आप सभी टेंस मत हो, अगर एक इंसान एफोर्ड नहीं कर सकता तो आप एक साथ मिलकर वेट लगाओ, जब आप विन कर जाओगे तो आपका कॉन्ट्रीब्यूशन के हिसाब से आप अपना हिस्सा ले लेना। डिमोनिक चू के बातें सुनने के बाद ऑडियंस में जितना सारा लोग था वो सभी एक्साइटेड हो जाता है और वो कह रहा था कि हाँ ये एकदम सही कहा, हम एक साथ बीट लगा सकते हैं। वो सभी बीट लगाने लगता है कि मैं बीट लगाता हूँ, मैं बीट लगाता हूँ, इतना भी चूजियन हार जाएगा। और दूसरा वाला कह रहा था कि मैं भी बीट लगाता हूँ, चूजियन हार जाएगा, इतना पैसा लगाता हूँ। वो सभी चूजियन के खिलाफ पैसा लगा देता है, यानी चूजियन अगर हार जाता है वो सभी को पैसा मिल जाएगा, डबल हो जाएगा। और वहीं पे डिमोनिक चू अपने कुल अंदाज में कह रहा होता है कि अरे इतना जल्दबाजी मत करो, सभी को बीट लगाने का मौका मिलेगा, जल्दी से धीरे धीरे करो। वहीं पे हमें डिमोनिक चू को दिखाया था जो मनी मन में कह रहा था कि हाँ हाँ मैंने जैसे उम्मीद किया था वो सभी मेरे खिलाफ है, मैं इस बार अच्छा खासा कमाने वाला हूँ। और वहीं पे हमें उस बुड्ढे को दिखाया था जो इस सभी ट्रेजर को देख रहा होता है और वो मनी मन में कह रहा होता कि ओ बाप रे, यहाँ पे जितना सारा ट्रेजर है वो सभी बहुत ही अच्छा स्टाफ है। फिर डिमोनिक चू अपनी जगह से छलांग लगा देता है और वो सीधा जाके अरीना में लैंड करता है। और वहीं पे हमें जिंगमैन को दिखाया जाता है जो कह रहा होता है कि चूजियान तू सच में इस एरिना में आया है, तेरे हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी। और इधर हमें डिमोनिक चू को दिखाया जाता है जो आगे बढ़ रहा होता है, टोटली बैडेस लग रहा होता है और वो कह रहा होता है ये बिल्कुल भी मत भूलना, ये life and death stage arena है, और ये भी हो सकता है ये तेरे लिए आज लास्ट स्टेज है जहाँ पे तू खड़ा है, तेरा एक गलत स्टेप तेरे सर को धड़ से अलग कर सकता है। वहीं पे वो एल्डर रेफरी रहता है और वो कह रहा होता है चिल्लाते हुए कि मैं डिक्लेयर करता हूँ लाइफ एंड डेथ बैटल शुरू होता है। हमें जिंगमैन को दिखाया जाता है जो फाइट के लिए तैयार हो गया होता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि हाँ हाँ मैं ninth layer chakra sea rotten realm के पीक पर हूँ, मैं चूजियन जैसे इंसान से फाइट कर रहा हूँ जो अभी fourth layer chakra sea rotten realm पे है। हाँ, हाँ, क्या ये फाइट चिट्टी को कुचाल देने जैसा है ना। फिर जिंगमैन डिमोनिक चू की तरफ एक बिजली की रफ्तार से आगे बढ़ने लगता है और फिर वो अपने पैर से डिमोनिक चू के ऊपर अटैक करने जाता है, पर तभी हमें दिखाया जाता है कि वो अटैक मिस हो जाता है और डिमोनिक चू उस अटैक को आसानी से डोज कर दिया होता है। फिर डिमोनिक चू जिंगमैन से दूर हट जाता है और ये देखने के बाद जिंगमैन कह रहा था कि हाँ हाँ तेरा स्पीड बुरा नहीं है। फिर जिंगमैन अपने पास बहुत सारे थंडर नीडल सामान करने लगता है और वो थंडर नीडल डिमोनिक चू की तरफ फेंक देता है और वो कह रहा था कि अब मैं देखता हूँ तू कैसे इस सभी को डोज करता है। और इधर हमें दूसरी तरफ डिमोनिक चू को दिखाया जाता है जो जितना सारा थंडर नीडल था सभी को डोज कर दिया। और इधर डिमोनिक चू के इतना सारा डोज देखने के बाद वहीं पे ऑडियंस पे उसका फिफ्थ जूनियर सिस्टर कह रहा होता है कि ऐसा लगता है हेवन भी मेरे एल्डर मार्शल ब्रदर को सेफ रखना चाहता है। ऑडियंस में से एक बंदा कह रहा था कि जिंगमैन के हर एक अटैक रूथलेस है, वो चूजियन के हर एक वाइटल पॉइंट पे अटैक कर रहा है। उनमें से एक दूसरा वाला बंदा कह रहा होता है कि चूजियन अगर इस तरह से डिफेंडिंग करता रहा तो वो एक मिस्टेक जरूर करेगा। चूजियन का मूवमेंट फास्ट है पर वो इस तरह से ओपोनेंट को हरा नहीं सकता। उनमें से एक तीसरा वाला बंदा कह रहा होता है कि मैं साफ साफ देख पा रहा हूँ चूजियन हारने वाला है। सीन शिफ्ट हमें फाइटिंग स्टेज को दिखाया जाता है, वहीं पे जिंगमैन डिमोनिक चू की तरफ आगे बढ़ रहा होता है और डिमोनिक चू के ऊपर एक पंच करता है, थंडर पाम का पंच करता है, पर आसानी से डिमोनिक चू उसको डॉज कर दिया होता है और डिमोनिक चू जिंगमैन को लाल करते हुए कह रहा होता है कि आजा आजा मुझे हिट कर। और इधर हमें दूसरी तरफ जिंगमैन को दिखाया जाता है जो गुस्से से अपना दांत पीस रहा होता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि ये चूजियन ईल की तरह स्लीपर है, अगर इस तरह से चलता रहा तो मैं ठीक से फाइट नहीं कर पाऊंगा। और फिर वो अपने पास से थंडर स्वॉर्ड निकालता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि मैं इस मूव की मदद से सब कुछ खत्म कर दूंगा। फिर जिंगमैन अपना थंडर स्वॉर्ड लेकर डिमोनिक चू की तरफ आगे बढ़ने लगता है और फिर वो डिमोनिक चू को एक ब्लैक थंडर बैरियर से घेर देता है। और इधर डिमोनिक चू ये सब देख रहा होता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि क्या वो अपने स्वॉर्ड वगैरह से मुझे रोकना चाहता है ताकि मैं भाग ना सकूँ। फिर डिमोनिक चू अपने पास से वही असुरा स्वॉर्ड को निकाल लेता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि ये बहुत अच्छी बात है, मैं अब देखना चाहता हूँ मेरा न्यू वेपन का पावर कितना है। फिर डिमोनिक चू अपने तलवार की मदद से एक स्लैश पे ही वो थंडर बैरियर को तोड़ देता है और वो वहां से बाहर निकलने लगता है। ये देखने के बाद जिंगमैन बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और वो मनी मन में कह रहा था कि हाँ तेरा पेट कभी भी सिर को मत दिखाना। फिर हमें दिखाया था कि जिंगमैन डिमोनिक चू के पीछे आ गया होता है और फिर जिंगमैन डिमोनिक चू के ऊपर एक किक मारता है, पर हमें दिखाया था कि डिमोनिक चू आसानी से जिंगमैन के किक को रोक लिया होता है। डिमोनिक चू उस जिंगमैन के किक को रोकते हुए हंस रहा होता है और वो मनी मन में कह रहा होता है कि हाँ हाँ वो मेरे ट्रैप पे गिर चुका है, मेरे पास एंशिएंट बॉडी है, वैसे तो ये बॉडी फुल डेवलप नहीं हुआ है, पर जब बात आता है क्लोज कॉम्बैट की तो मैं मेरे रिलम पे इनविजिबल हूँ।
और फिर वो अपने तलवार को आगे बढ़ाता है और जिंगमैन के सीने को चीर दिया होता है। और ये देखने के बाद जिंगमैन टोटली शॉक हो गया होता है और वो मनी मन में कह रहा था कि ये, ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हुआ। फिर जिंगमैन का तलवार मिट्टी पे गिर जाता है और वहीं पे जिंगमैन ज़मीन पे गिर जाता है। और वहीं पे हमें डीमोनिक चू को दिखाया जाता है जो अपना तलवार लेके खड़ा रहता है। और इधर हमें दूसरी तरफ ऑडियंस को दिखाया जाता है जो सामने का नज़ारा देख के वो सभी हक्का बक्का रह गया होता है, एक भी शब्द नहीं कह रहा होता है और वो सभी का मुंह खुला का खुला रह गया है। इसे कहते हैं कि बोल के नहीं, मैं काम करके तुम सभी का मुंह बंद करूंगा। और इधर हमें स्काई स्वॉर्ड सेट के सक्सेसर को दिखाया जाता है जो टोटली शॉक हो गया होता है और वो अपने गुस्से से दांत पीस रहा होता है और वो मनी मन में कह रहा था कि ये क्या हुआ, क्या मैंने अभी जो देखा वो सच है या फिर सपना है। और गाइज यहीं पे आज का एपिसोड खत्म। भागो यहाँ से, भागने से पहले बता देना वीडियो कैसा लगा। और हाँ गाइज आज ही चैप्टर रिलीज हुआ एपिसोड मतलब चैप्टर 6, तो मैंने एपिसोड 6 भी डाल दिया, तो कितना अच्छा हो बताओ। और गाइज वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो डिस्क्रिप्शन को इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, लाइक फॉलो में फॉलो करना जरूर, फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे, तब तक के लिए बाय बाय।